हेलो फ्रेंड्स, मैं Ankur Choudhary आज आपके सामने जो वीडियो लाया हूँ वो लेके आया हूँ timber tube partition की। तो आज की वीडियो में मैं आपको विजिट कराऊंगा अपनी एक साइट जहां पे हमने टिम्बर ट्यूब का PARTITION बनाया है। तो उस साइड पे मैं आपको पहले पूरा PARTITION देखिएगा कि किस तरह से बन के तैयार हुआ है। फिर इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको प्राइस भी बताऊंगा कि इस तरह का PARTITION क्या प्राइस में बनता है और बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें जानेंगे इस timber tube partition के बारे में। तो वैसे मैंने पहले भी दो वीडियो बनाई हुई हैं timber tube partition की, जिसमें मैंने पूरा कंस्ट्रक्शन दिखाया था कि किस तरह से बनाया जाता है। एक वीडियो बनाई थी, काफ़ी इन्फॉर्मेशन दी थी उसमें टिम्बर ट्यूब के बारे में, तो वो वीडियो भी आप ऊपर आई बटन में देख सकते हैं। तो जो टिम्बर ट्यूब का PARTITION है, बेसिकली इस तरह के टिम्बर के ट्यूब आते हैं, इस तरह के ट्यूब आते हैं साढ़े नौ फीट लंबे, तो इनके PARTITION बनाए जाते हैं। तो देर ना करते हुए पहले मैं आपको लेके चलता हूँ साइड पे और आपको दिखाता हूँ टिम्बर ट्यूब का पूरा PARTITION, और लास्ट में हम डिस्कस करते हैं प्राइस के बारे में। तो आइए चलते हैं साइड की ओर।
फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये PARTITION आप देखिए ऊपर से इसमें ये वायर आपको दिख रहे होंगे निकले हुए, तो यहाँ पे लाइट लगाई जाएगी अभी। और ये भी आप देख सकते हैं ये थोड़ा तिरछा करके लगाया हुआ है, जिससे विजिबिलिटी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। तो ये आप देख सकते हैं। और ये बेसिकली ड्राइंग रूम का ही एरिया था, लेकिन ड्राइंग रूम में ही थोड़ा सेपरेशन दे दिया गया है और यहाँ पे ये मंदिर बना दिया गया है। तो ये मंदिर में और ये कर्टन लगा दिए गए हैं, एक तरफ timber tube partition पे और एक साइड दीवार पे। तो ये बेसिकली एक छोटा सा पोर्शन सेपरेट हो गया है टिम्बर ट्यूब के PARTITION से और कर्टन से। और
फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा साइड पे ये टिम्बर ट्यूब का PARTITION बन के रेडी हो गया है। तो बेसिकली ये मंदिर का एरिया, जो घर के अंदर मंदिर है, वो ड्राइंग रूम और डाइनिंग एरिया में एक साथ अटैच था, तो उसके एरिया को सेपरेट करने के लिए ये PARTITION बनाया गया। तो आप देख, आपने जैसे देखा तो इस PARTITION में आ, कुछ अलग आपने जो देखा, तो बेसिकली इसमें जो ये PARTITION बनाया गया, जैसे ये टिम्बर ट्यूब होती है इस तरह से, तो इसमें जो पैनल को इस तरह सीधा ना करके हल्का टिल्ट करके लगाया गया, जिससे विजिबिलिटी काफ़ी हद तक रुक गई है कि आदमी आर पार नहीं देख पाएगा। थोड़ा अगर तिरछे में जर करके देखेंगे तो ही देख पाएंगे। तो जैसे PARTITION क्या इस तरह से अगर लगाते हैं तो ऐसे ना करके थोड़ा तिरछा लगाया गया जो PARTITION है। तो जो जितने भी पिलर खड़े करे गए वो इस तरह तिरछे किए गए। तो ये इस, इस PARTITION में थोड़ा सा अलग तरीके से बनाया गया। और दूसरा इसमें जो ये बत्ते डाले जाते हैं, जब ये PARTITION बनाया जाता है तो फ्रेम जब बनाते हैं तो फ्रेम के अंदर ये जो चौकोर फ्रेम बनाया जाता है पहले, तो उसके अंदर ये बत्ते डाले जाते हैं इस तरह से सेंटर में। तो जो इसके बत्ते डाले गए वो तो हमने सेंटर में ना डाल के कॉर्नर वाले में डाले।
इस तरह से इधर कोने में इधर कोने में दोनों तरफ डाले, जो फ्रेम में डाला और जो है बीच के एरिए को खाली छोड़ा। तो बीच के एरिए को खाली इसलिए छोड़ा कि जैसे आपने ये देखा ऊपर की साइड, तो बीच के एरिए से थोड़ी कटिंग करके लाइट लगा दी गई, उसके अंदर लाइट लगा दी जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं कटिंग कर दी है और इसमें होल कर दिए तो ऊपर से फोकस लाइट आ जाएगी, तो ये काफ़ी और भी खूबसूरत लगेगा PARTITION और काफ़ी अच्छा लुक भी देगा। तो ये बेसिकली इसके बारे में कुछ डिफरेंट था। बाकी आप इंस्टॉलेशन देखना चाहते हैं किस तरह से बनाया जाता है तो वो वीडियो मैंने पहले से डाल रखी है, वीडियो के लास्ट में आपको लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप कंस्ट्रक्शन की वीडियो भी देख सकते हैं कि कैसे इस तरह के PARTITION बनाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं क्या प्राइस में ये कॉस्ट में ये PARTITION पूरा तैयार करके दिया। तो मैं आपको ओवरऑल प्राइस बता दूं तो पंद्रह हज़ार रुपये में ये पूरा PARTITION तैयार करके दिया। तो PARTITION में मैं आपको बताऊं ग्यारह इस तरह की टिम्बर ट्यूब आई जो कि हमने ग्यारह सौ रुपये पर ट्यूब के हिसाब से रेट दिया। इनकी जो हाइट होती है पूरे ट्यूब की वो साढ़े नौ फीट हाइट होती है और चार इंच बाय दो इंच ये इस तरह से होता है, चार इंच इस तरह से है, दो इंच इस तरह से विड्थ है इसकी। तो ये साइज़ में आते हैं और इसमें तीन होल होते हैं, तो ये तीन होल हैं तो उसी हिसाब से हमने जैसे उसमें दिया। तो बाकी अगर आपको लाइट नहीं लगवानी है तो सेंटर में बत्ते लगा के फ्रेमिंग देके आप करा सकते हैं। तो ग्यारह सौ के हिसाब से हमने ये ग्यारह पीस मंगाए और ग्यारह सौ रुपये पर हिसाब से दिए और करीब करीब हज़ार रुपये के हमारी जो कॉस्टिंग आई बारह सौ रुपये की ये बत्ते आए जो कि हमने खाली फ्रेम में दिए और बाकी जो PARTITION थे उसमें छोटे पीस डाले गए। और हज़ार रुपये के आसपास इनकी कॉस्टिंग आई बारह सौ रुपये की और दो हज़ार रुपये जो इंस्टॉलर थे उन्होंने चार्ज किया इसको बनाने का। तो टोटल जो है हमारी जो है पंद्रह हज़ार रुपये में ये पूरा PARTITION हमने तैयार करके दिया। बाकी आपकी कुछ और क्वेरी है, कुछ और जानना चाहते हैं timber tube partition के बारे में तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मुझसे जान सकते हैं। आप अगर बनवाना चाहते हैं तो मैं, अगर आप नियर बाय है तो हमसे बनवा सकते हैं, नहीं तो आपके इलाके में अगर कोई टिम्बर ट्यूब सेल आउट करता है या मैन्युफैक्चर है या सप्लायर है तो आप उससे परचेज करके और ये PARTITION बनवा सकते हैं। तो ऐसी ही इंटीरियर रिलेटेड वीडियो मैं लाता रहता हूँ, इंटीरियर के कंटेंट में लाता रहता हूँ। होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, लगता है किसी के काम की है या आपके काम की है, तो ये वीडियो उन्हें शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।